Press the subscribe button and press bell icon for latest videos.
नमस्कार दोस्तों, AMAZING POINT में मैं राकेश उपाध्याय करता हूं आपका बहुत बहुत स्वागत। आज हम बात करेंगे एयरटेल और जियो की नेट की स्पीड के बारे में। बाकी और ऑपरेटर के बारे में हम इसलिए बात नहीं करेंगे कि वो रेस से एक तरह से बाहर हो चुके हैं। सब कंपनियों के बोरिया बिस्तर लगभग बन चुके हैं और जो रह गई हैं उनके भी बन जाएंगे जल्दी ही। तो बचेंगी दो कंपनियां खाली, एयरटेल और जियो। तो आइए इनकी स्पीड के बारे में हम बात करते हैं। दोस्तों, काफ़ी दिनों से ये देखा जा रहा है कि जियो की स्पीड कम होती जा रही है, बहुत कम होती जा रही है। एयरटेल के मुकाबले कभी-कभी तो पाँच गुना तक कम हो जाती है। लेकिन ओवरऑल मैं अगर बात करूं आपसे, पूरे दिन का भी एवरेज लगाऊं तो एयरटेल की स्पीड अच्छी है बहुत सारी जगह पर। ये मैं एक जगह के नहीं बता रहा आपसे, बहुत सारी जगह पर एयरटेल और जियो दोनों को चलाया है, स्पीड भी मापी गई है, मैंने खुद करके ये देखा है, तो उसमें मैंने पाया है कि एयरटेल जियो से बेटर परफॉर्मेंस कर रहा है इस टाइम। आपको पता है कि अलग-अलग जगह पर स्पीड कम हो सकती है, लेकिन मैंने वहाँ भी नापा है जहाँ पर जियो का टावर है। जियो का टावर मुश्किल से 100 मीटर की दूरी पर है और एयरटेल का टावर लगभग 1 किलोमीटर की दूरी पर है, फिर भी एयरटेल की स्पीड वहाँ पर अच्छी पाई गई। हर गांव में नापा, शहर में नापा, बहुत सारी जगह पर नापने के बाद में, जगह-जगह नापने के बाद में मैंने निर्णय पाया, ये निर्णय निकाला मैंने कि एयरटेल की स्पीड इंटरनेट के मामले में जियो से अच्छी है, अब काफ़ी अच्छी है। तो दोस्तों, अगर आपको नेट के मामले में फ़िलहाल की बात कर रहा हूँ मैं, अभी कुछ महीनों की, तो मैं बात करूँ जो गुजरे हैं कुछ महीने और आने वाले वक्त की, तो आने वाला वक्त ही बताएगा कि जियो इसमें कुछ सुधार करता है या नहीं। अगर जियो इसमें सुधार नहीं करता तो डेफिनेटली इस समय इंटरनेट के मामले में, नेट की स्पीड के मामले में एयरटेल बढ़िया है। तो दोनों में से अगर आपको चुनना हो तो एयरटेल बेस्ट है इस समय। तो दोस्तों बने रहिए ऐसी ही न्यूज़ के साथ जिसमें किसी का कोई पक्ष नहीं लिया जाता। हमारे चैनल पे आके आप ऐसी न्यूज़ देख सकते हैं, रिव्यू देख सकते हैं, जहां पर बिल्कुल परफेक्ट न्यू रिव्यू दिया जाता है हर एक चीज़ का, चाहे कोई प्रोडक्ट हो या कोई न्यूज़ हो, उसको बिल्कुल निष्पक्ष रूप से बताया जाता है। तो हमारे चैनल पे आप जुड़े रहिए। चैनल पे नए हैं तो चैनल को एक बार सब्सक्राइब कर दें। Thank you for watching, have a nice.